जिन आंगनबाड़ी बहनों की उम्र 50 साल से ऊपर हो गई है, हो सकता है इस वजह से उन आंगनबाड़ी बहनों का प्रमोशन वाली लिस्ट से नाम हटा दिया गया हो, ऐसा दुर्गा प्रसाद जी हैं, इनका अपना तर्क है। तो आप सब बहनों को अवगत कराना चाहेंगे इस वीडियो में अभी हम प्रमोशन के बारे में भी बात करेंगे। उससे पहले आपको एक जानकारी और दे दे, कुछ जानकारी और भी हैं जो भी आपको देनी है। तो ऐसे में आपको बता दें कि एक तो YouTube चैनल के प्रमोशन के लिए ये भाई हैं जिन्होंने अपने चैनल का लिंक भेजा है। द्रौपदी देवी बहन है, महाराजगंज से आती हैं, उन्हीं के ये हस्बैंड हैं और इनका YouTube पर जो चैनल है उस पर वो म्यूजिक वाले वीडियो डालते हैं, जो जिसके लिए उन्होंने कहा है कि लोग उनके चैनल से जुड़ें। आप देख सकते हैं इस तरह से उन्होंने काफी वीडियो उस पर अपलोड किए हैं। साथ ही साथ आप देख सकते हैं एक और ये उनके चैनल की तस्वीरें। ऑल इंडिया के कम्युनिटी पोर्शन में मैंने इनके चैनल की लिंक डाल दी है। जिन भी भाई बहनों को इनके चैनल से जुड़ना है वो इनके चैनल से जुड़ सकते हैं। चैनल का इन्होंने नाम कुछ इस तरीके से रखा है, डीडी करके ऐसे लिखा हुआ है, कैपिटल डी स्मॉल डी। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। बाकी इन्होंने 190 वीडियो डाले हैं, म्यूजिक से रिलेटेड है, तो आप लोगों को अगर सुनना है तो उनके चैनल को जाकर के जरूर सब्सक्राइब करें। अभी हम बात करते हैं, आगे चलते हैं। प्रमोशन के बारे में मैंने कहा कि चर्चा कर लेते हैं और उसके बावजूद भी बहुत सारी चीजें हैं जिन पर आज हम चर्चा करेंगे। तो अब आपने देखा था कि उत्तर प्रदेश के लखनऊ से एक बहन ने लिस्ट भेजी थी प्रमोशन वाली, जिसको लेकर के काफी चर्चाएं हुई और बहुत से जिलों से आंगनबाड़ी बहनें अब चाह रही हैं कि उनके जिले की लिस्ट भी दिखाई जाए और ताकि उनका भी नाम लिस्ट में है कि नहीं वो भी उनको पता चले। तो इन सब चीजों को मद्देनजर रखते हुए बहुत सी बहनों के मैसेज आए हैं, जिनमें से संगीता राय बहन है, लखनऊ से आती हैं। इन्होंने लिखा कि भैया जी इसमें आलम नगर लखनऊ का नाम नहीं है, क्यों नहीं है? 2017 के प्रमोशन लिस्ट में मेरा भी नाम आया था। तो 2017 की प्रमोशन लिस्ट में इन बहन का भी नाम था, लेकिन अभी इस वाली लिस्ट में इनका देखने को नहीं मिला। अब जाहिर सी बात है यहां पर अब अगर उनके भाई के तर्क को देखें तो क्या इन बहन की उम्र 50 साल हो गई है या इससे ऊपर निकल गई है जिस वजह से नाम हटाया गया? तो इस बारे में तो हम कुछ कह नहीं सकते क्योंकि मुझे नहीं पता इनकी उम्र कितनी है, 50 साल हो गई कि नहीं हो गई, ये इनका इन्होंने तो देखो जिक्र नहीं किया इस बात का। तो इस बात को भी बहनों ध्यान रखो, जिनका भी 50 साल अगर हो गया है तो वो तो वैसे भी हटा दिए जाएंगे। अब 50 साल अगर मान लो किसी बहन का नहीं हुआ, मान लो इन्हीं बहन का ले लो, अगर इनका 50 साल उम्र नहीं हुआ होगा और फिर भी इनको इनका नाम नहीं है तो फिर चिंता का विषय तो बनता ही है। तो बहनों को पता कैसे चलेगा कि आखिर क्या कारण रहा कि इन बहन को प्रमोशन से बाहर किया गया। अब इसीलिए मैंने कहा था कि ये प्रमोशन की लिस्ट, एक तो पहली बात ये मुझे तो आधी अधूरी लग रही, मैंने उस वीडियो में बोला है और मैंने बहुत कुछ बोला, मैंने बोला साफ सब दिखाया, लखनऊ से बहन है, लखनऊ की लिस्ट है सब जगह से, लेकिन काफी बहनों ने इन बातों पर ध्यान नहीं दिया। उन्होंने वीडियो देखा, थंबनेल देखी और बस थोड़ा बहुत अंदर देखा, पूरा नाम भी चेक नहीं किया कहां की लिस्ट है, कौन से जिले की, अपना अपना कहने लग गए लिस्ट भेज दो, हमारा नाम नहीं, हमारा नाम नहीं। यही चीजें दिक्कत करती हैं। अभी इन बहन को देखो, तारामती जी हैं लखनऊ से, इन्होंने लिखा, भाई मेरी मम्मी का नाम 12 साल है पर अभी तक नहीं हुआ जो है तारामती। बताओ, इन्होंने जो लिखा है वही समझ में नहीं आ रहा कि ये कहना क्या चाहते हैं। पहली बात तो लिखा भाई मेरी मम्मी का नाम नाम लिखा ही नहीं और 12 साल है ये लिख दिया, ऐसे करके चीजें हो गई। तो 12 साल अगर इनकी ये कहना चाहते हैं कि सेवा करते हुए हो गए हैं तो कैसे हो जाएगा? 2017 की प्रक्रिया में जो शामिल थे उस टाइम पर 10 साल उम्र क्या इनकी हो गई थी? आप कहेंगे नहीं, क्योंकि अब अगर 22 हुई है तो सत्रह के बाद 5 साल बीत गए, तब जाकर के 12 की अगर हो रहे तो कहीं ना कहीं इनके लिए तो दिक्कत है। तो 2017 प्रक्रिया में जिन्होंने फॉर्म भरा था, नाम था उस समय जिन भी लोगों का लिस्टों में, वही लोग अपना समझें सोचें। बाकी जिनका तब पूरा ही नहीं था वो तो बाहर ही है, उनका तो कोई लेना देना ही इस भर्ती प्रक्रिया से नहीं है। इधर सुमन सिंह बहन है हरदोई से, अभी इनकी समस्या हम आपको बता देते हैं। उसके बाद प्रमोशन के और भी जिलों से बहनों ने मैसेज किए हैं तरह तरह के, उनको भी डिस्कस करते हैं। तो पहले एक ये मुद्दा देख लो, हो सकता है खुदा न खास्ता कभी किसी के साथ हो तो ऐसी सिचुएशन में घबराना नहीं है। यानी जब भी आप अपने एटीएम से आंगनबाड़ी बहनों पैसे निकालेंगी और कल को पैसे आपके वहां फंस जाते हैं और खाते से पैसे आपके कट जाते हैं तो फिर दिक्कत आपको आएंगी। ऐसी दिक्कत इनके सामने आई। इन्होंने लिखा, सुधांशु भैया नमस्ते, हम जनपद हरदोई से हैं और हमारी बहन अनीता वर्मा हरदोई से ही हैं, ब्लॉक अहिरोरी है। इन्होंने 15 जनवरी 2023 में अपने एटीएम से पचहत्तर सौ रुपये निकालने के लिए एटीएम में गई, मैसेज आ गया, पैसे कट गए और पैसे निकल नहीं पाए। अब वह पैसे वापस कैसे हैं, होंगे? दूसरे दिन बैंक भी जो है गई तो उन्होंने कहा कि 8 दिन के अंदर पैसा वापस आ जाएंगे। आज 8 दिन हो गए हैं, पैसा नहीं आया। इसके लिए कुछ बताने का कष्ट करें भैया जी, या पैसा वापस कैसे आएंगे? अनीता बहुत परेशान है, उनके पैसे वापस कैसे आएंगे या न्यूज में दिखाना और बताना। तो पैसे आ जाएंगे कभी कभी 8 दिन में, कभी कभी 1 महीना, कभी कभी हम अपनी बात कर लें जो हमारे साथ हुआ था, हमारे भी 10,000 रुपए फंस गए थे। तो ऐसे में क्या हुआ कि जो है 4 महीने लग गए, और वो लगने का कारण ये रहा कि हमने भी सोचा चलो आ जाएंगे, अपने मन से आ जाएंगे, थोड़े दिन इंतजार कर लिया, महीना भर, फिर 2 महीना, ऐसे करके तभी नहीं आए। वरना आप, आपको क्या करना है, ध्यान देना मेरी बात का, कि सबसे पहले तो अपने बैंक में ज, ज, जैसे कि अपनी जो आपकी बैंक है उसमें जाओ और एप्लीकेशन दे दो इस बारे में कि हमारे खाते से पैसे कटे हैं, निकालने के दौरान अपना डेट डाल दो, समय जो भी था जिस भी टाइम पर वो सब अपना बता दो, लिख दो उसमें और अपना डाल दो। एप्लीकेशन जब डाल देंगे तो आपके बैंक के जो, जो कर्मचारी होंगे वो आपकी एप्लीकेशन ऊपर डालेंगे। जब एप्लीकेशन डालेंगे, नंबर वंबर सब आपका जाएगा, तो फिर आपको एक टोकन आईडी टाइप का जनरेट होगा, वही अकाउंट नंबर को लेकर के, वो अपने पास रख लेना, आपके मोबाइल पर मैसेज भी आ जाएगा, उससे स्टेटस चेक कर सकती हैं आप अपने अकाउंट को लेकर के जो भी आपकी एप्लीकेशन डाली गई होगी। बिना एप्लीकेशन ऊपर डाले पैसे आने से रहे, इस बात का ध्यान रखना, क्योंकि मैंने भी 4 महीना वेट किया था और पैसे ऑटोमेटिक अपने मन से नहीं आए। बैंक वाले तो कह देते हैं अपने मन से आ जाएंगे आ जाएंगे, लेकिन नहीं आते हैं। तो आपको क्या करना है कि जो एप्लीकेशन लिख करके देनी है और उनको भी कहना है कि वो भी अपना ऑनलाइन शिकायत जो होती है वो करें, बैंक वाले ऑनलाइन शिकायत करें, और उसके बाद जो है फिर आपको टोकन नंबर टाइप का टोकन आईडी वो दे दें, आ, तुरंत अपना ले लेना और उससे अपना स्टेटस चेक करवाती रहना, एक दो दिन तीन दिन में ऐसे करके चेक कर लिया करो। तो वो चीजें हैं, तो इस बारे में आपको ध्यान देना। और मान लो आपकी एप्लीकेशन आपने डाली है, शिकायत वो खारिज कर दी जाएगी अगर, तो दोबारा से फिर से उसको रीओपन करवाना, दोबारा से फिर डालवाना, ये भी चीजें आपको ध्यान रखनी है। तो इस बारे में अपना बैंक जाओ और बात कर लो। इधर देखिएगा पूनम बहन है, बलरामपुर से आती हैं। अब एक बात और ध्यान रखनी है, कल है 25 जनवरी और कल 25 जनवरी को आपको शपथ लेनी है। तो यहां पर ध्यान देना, ये मतदाताओं द्वारा ली जो है ली जाने वाली शपथ हम आपको बता रहे हैं। तो आंगनबाड़ी बहनों पहले इसको भी सुन लो। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने यहां पर इस शपथ को यहां पर जारी किया है। कल 25 जनवरी है 2023 को यह शपथ सबको लेनी है। ध्यान देना, हम भारत के नागरिक लोकतंत्र में अपनी पूर्ण आस्था रखते हुए यह शपथ लेते हैं कि हम अपने देश की लोकतांत्रिक परंपराओं की मर्यादा को बनाए रखेंगे तथा स्वतंत्र, निष्पक्ष एवं शांतिपूर्ण निर्वाचन की गरिमा को अक्षुण्ण रखते हुए निर्भीक होकर के धर्म, वर्ग, जाति, समुदाय, भाषा अथवा अन्य किसी भी प्रलोभन से प्रभावित हुए बिना सभी निर्वाचनों में अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे। इस शपथ को आप सबको लेना है, तो यहां पर ध्यान देना। अब इसके बारे में ये पूनम बहन बलरामपुर से जिन्होंने जानकारी भेजी, अब बलरामपुर में देखो इस तरह से सब बोल भी दिया गया। कल 25 जनवरी को सभी बूथों पर ये जो है शपथ ली जाएगी और वही समय 1 बजे यहां पर रख दिया गया है। बाकी फोटो वोटो भी अपने वहां भेज दी जाएंगी ग्रुपों में। अभी आपको हम बता देते हैं इसी शपथ के बारे में। कार्यालय मुख्य निर्वाचन अधिकारी जो हैं उत्तर प्रदेश के, उनका 23 जनवरी को इस संबंध में एक लेटर जारी हुआ है और समस्त जिला निर्वाचन अधिकारियों को पूरे उत्तर प्रदेश में यह भेजा गया है कि 25 जनवरी को यानी कि कल 13वें राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाएगा। तो यहां पर यह शपथ आप सबको वहां लेनी है। अब इसमें मतदाता दिवस की जो कल थीम रहेगी वो रहेगी वोट जैसा कुछ नहीं, वोट जरूर डालेंगे हम, इस तरीके से ये यहां पर रहेगी। तो यहां पर आप देख सकते हैं, तो इसके बारे में आप जो है अपना ध्यान देना। अभी फिलहाल इसमें कुछ नियम भी दिए गए हैं। तो पहली बात तो 1 बजे समय इसका रखा गया है शपथ लेने का, और शपथ जैसा कि मैंने आपको बताया आयोग द्वारा आयोजित कार्यक्रम में मैं भारत हूं गीत का शुभारंभ भी किया जाएगा, तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। बाकी जो भी बीएलओ वर्कर हैं उनको तो ज्यादा ही इस बात का ध्यान रखना है और ये सब करवाया जाएगा। तो कल 25 जनवरी को आपका राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाएगा, तो इस तरह से वहां पर चीजें देखने को मिलेंगी। अब चलते हैं आगे, और जो भी अच्छा कार्य करने वाली बीएलओ वर्कर होंगे उनको सम्मानित भी किया जाएगा। अभी फिलहाल के लिए आगे ले चल रहे हैं और आपको बताते हैं, महिलाओं की सहभागिता के लिए जागरूकता लाने के लिए आंगनबाड़ी, आशा और महिला स्वयं सहायता समूह, महिला जो है आइकन ऐसे लिखा गया है, इनकी जो है सहभागिता सुनिश्चित करवाएं। तो इन लोगों को प्रचार प्रसार के लिए भी सब लगवाया जाएगा। तो इसके संबंध में और बताते हैं, यहां पर लिखा गया है कि विगत वर्ष भंडार में अवशेष संख्या को ध्यान में रखकर मुद्रण जो है कराए जाने वाली मात्रा का तार्किक आंकन करते हुए जो है फार्मों के मुद्रण हेतु यहाँ पर निम्नलिखित अधिकतम दर रुपया चालीस रुपया प्रति पृष्ठ के हिसाब से यहाँ पर ये छपाई करा ली जाए, जिसके बारे में भी यहाँ पर दिया गया है। तो ये मनीष शुक्ला जी हैं, मनीष शुक्ल जी दरअसल है संयुक्त मुख्य निर्वाचन अधिकारी उत्तर प्रदेश में, उनके स्तर से ये लेटर जारी कर दिया गया। और कामनी बहन कानपुर देहात से, जिनके द्वारा ऑल इंडिया को भेज दिया गया। तो बहनों अभी आपने बहुत सारी जानकारी देखी, अब हम आपको यह भी बता दें कि मध्य प्रदेश में आंगनबाड़ी बहनों का धरना चल रहा है, उनकी भी जानकारी थोड़ा देख लो, फिर हम फिर से आपके प्रमोशन पर चर्चा करते हैं। ये है आपकी एक बहन रतलाम में, उन्होंने जानकारी भेजी है। रतलाम जिले में बहनों का प्रदर्शन तेजी से वहां चल रहा है। बहनों ने कुछ वीडियो भेजे हैं, बहुत ही जल्द आज शाम को ऑल इंडिया पर या फिर सुधांशू पटेल चैनल पर बहनों के धरने के वीडियो आ जाएंगे। रेशमा सिंह बहन है सिंगरौली जिले से आती हैं, सिंगरौली मध्य प्रदेश में पड़ता है और सिंगरौली जिले में भी बहनों का प्रदर्शन चल रहा है। वहां पर आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से फोटो ऑल इंडिया को भेजी गई है ताकि बहनों की आवाज जो है सभी के जो है कानों तक जाए। और आप जो देख रही हैं तरह तरह से कई राज्यों से बहनें इस समय वीडियो देख रही हैं। अब ऐसे में आप देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश की अपनी बहनों की आवाज को आप सबको शेयर करना है ताकि सभी लोग देख पाए कि मध्य प्रदेश राज्य में आंगनबाड़ी बहनें हमारी धरने पर बैठी हुई हैं और मध्य प्रदेश सरकार इनकी ओर बिल्कुल अभी भी ध्यान नहीं दे रही है। इनका आज दूसरा दिन था और दो दिन हो चुके हैं। बहनों का धरना 28 तक चलेगा। अगर सरकार नहीं सुनती है तो बहनें भूख हड़ताल पर भी बैठेंगी। एक जिले के जो है स्तर से आपने ये जानकारी भी देखी थी। अंजलि बहनें मध्य प्रदेश से, उन्होंने भी यहां पर जानकारी भेजी। जिला निवारी है, वहां पर भी प्रदर्शन हो रहा है और छतरपुर जिले का भी उन्होंने एक ये आर्टिकल भेजा है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका धरने पर बैठी हैं छतरपुर में, वहां का भी एक ये मैटर भेज दिया गया। तो 23 तारीख से 28 तारीख तक बहनों का वहां धरना चलेगा। अब कलेक्ट्रेट के सामने बहनें वहां पर भी बैठी हैं और अपनी समस्याओं को लेकर के, मेन समस्या बहनों की यही है कि पंद्रह सौ रुपया जो बहनों का जो बढ़ाया था मोदी सरकार ने पहले, वो पैसा उनके वहां पंद्रह सौ बढ़ा हुआ नहीं मिल रहा है, उसको बहनों को दिया जाए। उसके अलावा भी अन्य ग्यारह मांगे हैं, उन पर भी सरकार विचार करे। अब बात कर लेते हैं अभी धरने के वीडियो जो है उसका वीडियो सुधांशु पटेल चैनल पर स्पेशल वीडियो आ जाएगा धरने का ही मेन। बाकी अब आपको बताना चाहेंगे कि ये देख लीजिएगा प्रमोशन के बारे में किसकी क्या समस्याएं हैं और कैसी कैसी हैं। एक बहन है, उन्होंने लिखा कि मैं सुनीता देवी ब्लॉक सरोजनी नगर से हूं, मेरा नाम 2017 की प्रमोशन लिस्ट में था जो कि इस बार की लिस्ट में नहीं है, तो अगर वो लिस्ट आपके पास कहीं से मिल सके तो भेज दीजिएगा, जिला स्तर तक मेरा नाम आया था। तो पहले वाली लिस्ट तो बहन हमारे पास नहीं है, बहुत साल हो गए हैं, दो दो साल से ऊपर, ढाई ढाई साल से ऊपर मुझे लगता है हो चुका है वो लिस्टें। अब इतना दिन कोई कोई संभाल के नहीं रख पाएगा। ऑल इंडिया पर भले ही वीडियो पड़े हों तो उस पर अपना ढूंढ लो, देख लो तो बात अलग है। बाकी देखो यहाँ पर ये बहन है सुनीता देवी, वाइफ ऑफ विनय सिंह, तो अभी 2017 में इनका नाम था, इस वाले में नहीं है। तो भाई इस वाली लिस्ट को लेकर के ज्यादा चिंता भी नहीं करनी है। मैंने सुबह के वीडियो में भी बोला था कि इस लिस्ट को लेकर के मेरे मन में खुद ही अभी शंकाएं हैं, संदेह हैं। वो इस बात को लेकर कि उसमें अभी जो बोला गया था अच्छे कार्य के आधार पर वरीयता दी जाएगी अंकों में, शायद पोषण ट्रैकर पर अच्छे कार्य को लेकर के होगी, तो वो भी उस तरह के अंक उसमें बिल्कुल भी नहीं है। और किसका कितना जो है वो भारांक टाइप का बनेगा कि जो है कितने साल तक नौकरी किया है, दस साल जरूरी होता नौकरी करना, उसके ऊपर के अंकों के अंक मिलते हैं, उसका भी कोई कॉलम नहीं है, किसी तरह के अंक नहीं है। तो मुझे नहीं लगता कि ये लिस्ट जो आई है ये मेन है या फिर जो है पूरी अपने आप में पर्याप्त है, या तो इसमें काम बाकी है करना या फिर जो है पुरानी हो सकती है। अब चूंकि बहन ने कहा कि पुरानी नहीं है क्योंकि उसमें से नाम हटाए गए बहुत सी बहनों के, पहली वाली लिस्टों में नाम थे, इसमें नाम नहीं है, तो नाम हट गए हैं तो कहीं ना कहीं बाद की बनी लिस्ट है, लेकिन ये मान सकते हैं, लेकिन ये अंतिम यानी फाइनल सूची नहीं है क्योंकि इसमें अभी सब कुछ छूटा ही मुझे नजर आ रहा है, तो वो भी तो पूरा करेंगे। ऐसा हो सकता है कि काम शुरू हो चुका होगा जिलों में अब इस तरह के मैटरों को करने के लिए, अब लिस्टें खंगाली जा रही हैं, नाम दिए जा रहे हैं, अब उन्हीं पर अपना ये सब करेंगे। लेकिन अब बहनों को भी जानना है कि उनका नाम आखिर जिनका हटेगा तो किस वजह से हटेगा, वो वजह भी विभाग को बता देनी है। जैसे किसी बहन का मान लो उम्र ज्यादा हो गया पचास साल, तो समझ में आता है कि हाँ इनकी आउट ऑफ एज हो गई तो इसीलिए उनका नाम नहीं हटा दिया गया, कोई बात नहीं। लेकिन ध्यान देना अगर जो एज भी अभी नहीं खत्म हुई है और फिर भी प्रक्रिया में नाम हटा दिया गया तो फिर यहां पर ये फिर दिक्कत वाली चीजें होंगी। तो कहीं ना कहीं यहां पर अगर साफ सुथरा नहीं होगा तो बहनों को प्रॉब्लम तो आएंगी। अब यह है अमरेश कुमारी प्रतापगढ़ से, इन्होंने लिखा कि भैया जी हमारा 12 साल आंगनबाड़ी के पद पर कार्य करते हुए हो गया है, सुपरवाइजर के पद प्रमोशन होगा और हम 11 तक पढ़ाई किए हैं और हम विकलांग और विधवा भी हैं। तो बहन 11 तक अगर आपने पढ़ाई की है तो उससे तो पहली बात तो मतलब बाद में है, पहले मतलब तो आपका 12 साल से है, 12 साल ही अगर आपको हुए हैं नौकरी करते हुए तो कैसे हो जाएगा। 10 साल तो जरूरी होते हैं प्रमोशन के लिए, और भर्ती प्रक्रिया चूंकि है 2017 की, तो 2017 की भर्ती प्रक्रिया है तो उस टाइम पर तो आपके 10 साल हुए नहीं थे। तो जब 2017 में 10 साल नहीं हुए थे तो उस प्रक्रिया में अगर आप शामिल नहीं हैं तो फिर आपका तो सम जो है जानना पूछना सम बेकार ही है, मतलब आपका थोड़ी इसमें होने का मतलब है क्योंकि आप प्रक्रिया में ही शामिल नहीं है। अभी ये देखो सविता मैंने प्रयागराज से, इन्होंने लिखा नमस्ते भैया जी, आपके पास जो प्रमोशन लिस्ट आई है प्लीज भैया जी वो हमें भी भेज दीजिएगा, हम भी देख लें। और इस तरह से ज्वाइनिंग 2003 की इनकी है। तो अभी ये सविता मैंने प्रयागराज से, मैंने लखनऊ की दिखाई और उसमें बोला भी केवल लखनऊ की है, अन्य जिलों की नहीं है, और ये प्रयागराज से हैं और इनको देखो वो लिस्ट चाहिए। तो वही चीजें कि बहनें समझती नहीं है, ढंग से सुनती नहीं है कि मैं कहां की बात कर रहा हूं, क्या कर रहा हूं, और उनको भी इस ये चीज चाहिए। तो मैंने कहा है कि अन्य जिलों के बारे में जो भी सूचना प्रमोशन की आएंगी, सुबह भी बोला था अब भी बोल रहा हूं, तो ऑल इंडिया पर लेकर के आएंगे, उसके लिए व्यर्थ में आपको परेशान नहीं होना है। हाँ, अपना ध्यान लगाना है, दिमाग लगाना है, तो इसमें लगाओ कि जो भी बहनें बाहर होंगी या हो रही हैं वो क्यों हो रही हैं, उसका कारण क्या है, इन चीजों पर फोकस करो। अब ये शशिकला बहनें कुशीनगर से, इन्होंने लिखा सुधांशु भैया नमस्ते भैया जी, जो प्रमोशन की लिस्ट आई है वो सिर्फ लखनऊ का ही है क्या? ऐसे ही जो है हर डिस्ट्रिक्ट में जो है आई हैं, कृपया लिस्ट वगैरह में पीडीएफ में इसी नंबर पे सेंड कर दीजिएगा, आपकी महान कृपा होगी। तो एक तो बात पहली है कि ये केवल लखनऊ की, दूसरी बात अभी अन्य जिलों की आई नहीं है, हम तक आएंगी अगर पहुंचेंगी, कोई जानकारी आएंगी, कोई स्रोत आएंगे इसके तो हम बताएंगे। पहली बार क्या था कि एक ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है चीजें अपलोड की गई थी, तो वहां से चीजें सबकी डाउनलोड करके आपको दिखा दी गई थी, हर एक जिले का मैटर दिया गया। लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा क्योंकि कम कम नाम आएंगे तो हर जिले को ऐसे डायरेक्ट भेजे जाएंगे, इसके लिए पोर्टल टाइप का नहीं बना है, तो दिक्कतें आएंगी लिस्ट लिस्ट लेने में। लेकिन बहनों की तरफ से आ ही जाएंगी, इधर उधर जहां कहीं बहनों तक पहुंचेंगी तो उनकी मदद से ऑल इंडिया के पास आ जाएंगे और फिर आपको दिखा दी जाएंगी। तो एक तो मैटर ये, दूसरी बात ये कि किसी भी बहन को हम ये लिस्टें पर्सनल नहीं भेज सकते, जबकि आप मांगे कि हमको दे दो, हमारे नंबर पर भेज दो, तो यह संभव नहीं है। इसका कारण आप समझिए, क्योंकि आप लोग क्या करते हैं, जिद करने लग जाते हैं और अपने सिवा किसी की सुनते नहीं है, तो बात फिर दिक्कत वाली होती है। मेरे समझाने का मतलब यह है कि आप मांगने वाले, आपको लगता है कि आप अकेले हैं, ठीक, आपको लगता है कि आप अकेले हैं जो मांग रहे हैं कि हमें लिस्ट भेज दो, आपको लगेगा कि हमने मांगी है बताओ लिस्ट तक नहीं भेज पाए हैं, दो मिनट लगता भेज देते, ठीक, मान गए। आपकी तरह हजारों लाखों बहनें हैं जो आपकी तरह ही हमको मैसेज करती हैं और करेंगी कि भैया हमको लिस्ट भेज दो, हमको लिस्ट भेज दो, प्लीज भेज दो, लिस्ट भेज दो, ये करेंगी। अब ऐसे में हजारों लाखों की तादाद में बहनें हो जाती हैं। अब आप बताओ क्या मैं किस किस को लिस्ट भेज पाऊंगा? आप कहें हमको भेज दो, बाकी से क्या मतलब? तो भाई आप या कोई भी, हमारे लिए कोई स्पेशल नहीं है, हमारे लिए सब बराबर हैं। और इसीलिए हम क्या करते हैं कि अब लखनऊ का था, वैसे तो हजारों की संख्या में बहनें होंगी, ठीक, तो मैंने वीडियो में जो भी समय लगा मैंने दिखा दिया, बता दिया। मुश्किल से पांच दस मिनट आप उसको देख लें, चेक कर लें किसका नाम है किसका नहीं है, काम खत्म। लेकिन वो देखना कोई नहीं चाहता, सबको सबको पर्सनल भेज दो सारी चीजें जानकारी, तो कैसे संभव होगा भाई? आप ये भी तो समझे, आपको अपनी चीजें दिखती हैं, आपको हमारी समस्या नहीं दिखती कि हम आखिर हर किसी को पर्सनल पर चीजें कैसे भेज पाएंगे एक एक करके। ये चीजें हैं समस्या का मेन कारण। इसीलिए तो हम ऑल इंडिया पर आपको वीडियो देखते हैं, सारी जानकारी देते हैं, वरना एक एक बहन को कैसे कैसे भेज पाएंगे। तो इसीलिए मांगना जो है आपसे विनम्र निवेदन है, ऐसा बंद करिए, देखना शुरू करिए, चीजों को देखो, समय निकाल लो, देख लो। जब आपके जिले की लिस्ट नाम आएगी तो उसमें खुद ही आपका नाम अगर होगा तो दिखा देंगे, नहीं होगा तो सब्र रखना, जब आएगा तब दिखा देंगे, नहीं दिखाया तो इसका मतलब यह है कि लिस्ट हम तक नहीं आई। कोई भी खबर हो जो नहीं दिखाई गई, इसका मतलब हम तक अभी जानकारी नहीं आई। तो हम तक अगर कोई जानकारी आएगी या आती है तो वो हम तो हमारा कर्तव्य है और हमारा फर्ज है, हम तो चाहते हैं जानकारी आए और हम आपको देते रहें, अच्छा अच्छा कंटेंट दे आपको, तो हम अपने पास थोड़ी रखेंगे, हम तो चाहेंगे दिखाएं। लेकिन फिर भी लोगों को सब्र नहीं होता कि हमें हमारे नंबर पर भेज दो, हमें भेज दो। भाई ये संभव नहीं है, इसके लिए जिद करना आपका बेकार है। फिर आप हमें गलत समझें या कुछ भी कहें, वो आपकी मर्जी है। अब मैं, <clears throat> मैंने अपनी समस्या आपको समझा दी।
मैं गला फाड़ फाड़ करके आपको एक एक नाम यहाँ पे बताता हूं, किस लिए, वो इसीलिए ताकि एक बार में मेहनत में हम आपको जो दे रहे हैं वो हजारों बहनों तक पहुंच जाए और वो अपना मुश्किल से पांच दस मिनट निकाल करके अपना नाम देख लें, जानकारी देख लें। ठीक, अब अगर आप सोचिए कि हमको भेज दो, हमको भेज दो, से हजारों की संख्या में मैंने मांगे तो क्या हम किसी को एक एक करके भेजेंगे तो कितने घंटे लगेंगे, पूरा दिन हम यही करते रहेंगे, अगली न्यूज नहीं दे पाएंगे और दुनियादारी में सरदर्द होगा सो अलग। तो इसीलिए जो ध्यान दो हमारी भी समस्याओं पर, केवल अपनी ना देखो, इन चीजों पर भी फोकस करो। और हमारा कर्तव्य है, हम दिखाएंगे, हमारा काम है आपके लिए जानकारी लाना। जैसे जैसे आती जाएंगी वैसे वैसे आपको हम दिखाते जाएंगे, तो परेशान मत होना। संगीता देवी है बहराइच से, उन्होंने लिखा भैया जी गुड आफ्टरनून, और शिवपुर ब्लॉक की आंगनबाड़ी बहनें प्रमोशन में नाम बता दीजिए किसका किसका है। तो अभी वहां की लिस्ट ही नहीं आई बहन, जब लिस्ट आएगी तभी तो बात होगी। ये उस उर्वशी बहन है पीलीभीत से, इन्होंने भी लिखा पीलीभीत जिले की प्रमोशन सूची भेज देना। उर्वशी गंगवार बताओ कैसे हम भेज दें, किस किस को भेज दें, और जब अभी तो आई नहीं है, मैंने वीडियो में भी कहा जब आएंगी तो चैनल पर दिखाएंगे, हम किसी को पर्सनल बहन नहीं भेज पाएंगे क्योंकि ये संभव नहीं है हमारे लिए, ये आप समझना। थोड़े ही मैसेज मैंने आपको दिखाए हैं। अब ये देखो उन्नाव का मैटर है, निर्वाचन वाला से जुड़ा हुआ ये तेईस तारीख का लेटर है। कल राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाएगा 25 तारीख को, तेरहवें राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में, जिसके बारे में लेटर था। और शपथ ये वाली जो कि मैंने आपको अभी दिखा दी, ये शपथ कर लेनी है। और कुसुम पांडे बहन गाजीपुर से, उन्होंने जानकारी जो है भेजी कि उनके वहां पर ईसीसी वाला सर्टिफिकेट उनका डाउनलोड हो गया। अब ये प्रतापगढ़ से भी इसी संबंध में एक लेटर था डीपीओ महोदय का तेईस तारीख का कि यहां पर भी कल पच्चीस तारीख को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाएगा। तो आंगनबाड़ी बहनों कल राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाना है और ये वाली शपथ लेनी है, और शपथ मैंने स्टार्टिंग में ही आपको इसीलिए बता दी है। ये एक बहन है, राशन वितरण इन्होंने किया है, उन्नाव से आती हैं, लेकिन इन्होंने अपना जो है नाम नहीं बताया है अभी फिलहाल के, तो इनका गलती से स्क्रीनशॉट आ गया। बिना नाम और बिना बिना जिले के नाम के चीजें प्रसारित नहीं होती। अब देखो धर्मा देवी बहन है, इनका भी सर्टिफिकेट आ गया है। और जो है इनके अलावा जो है ये बीनू है अमेठी से, इनके द्वारा फोटो भेजी गई। ये मिथिलेश बहन है मुरादाबाद से, इनके द्वारा यहाँ पर एक ये फोटो भेजी गई। और ये एक मैसेज है कि नमस्कार भैया जी, हम यूपी के गाजीपुर जिले से हैं, हमारा यूनिलर्न वाला ऐप जो भी उसमें चार का भी मॉड्यूल है वो कंप्लीट होने के बाद भी पांच का भी वगैरह नया मॉड्यूल ओपन नहीं हो रहा है। तो देखो कोई ना कोई दिक्कतें होंगी, अपना फोन में जो है स्टोर चेक कर लेना, जगह है कि नहीं है, डाटा भी उसमें डाउनलोड होता है इस वजह से, तो सारी चीजों को ध्यान देना, अच्छे से करना हो जाएगा। धन्यवाद आज के इस वीडियो के लिए। कल सुबह फिर आपको बहुत ही जल्दी हम मिलेंगे।
भाइयों बहनों नमस्कार, all India anganwadi news channel में आपका स्वागत है। चैनल से जुड़ने के लिए नीचे दिख रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है। फिर साइड में एक नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी बन के आएगी, उस पर जब आप दबाएंगे तो तीन घंटी आपको दिखेंगी, जिनमें सबसे ऊपर आल वाली घंटी आप लोगों को दबा लेनी है।